तो चलिए आज की क्लास में क्लास दसवीं का Ganit prashnavali 5.2 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे, ठीक है। वन शॉट में क्वेश्चन एक से लेकर के क्वेश्चन बीस तक है, सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। और ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हमारे एग्जाम में जो प्रश्न आते हैं हमारा समांतर श्रेणी से सबसे ज़्यादा prashnavali 5.2 से ही पूछा जाएगा। तो इसलिए बच्चों ध्यान से इस क्लास को आपको देखना है और सारे क्वेश्चन आप लोग को समझ में आने वाला है। एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको समझ में आज नहीं आने वाला है। हर एक क्वेश्चन समझ में आएगा क्योंकि मैं इस पर आप लोग के लिए थोड़ा सा टाइम लेकर के पढ़ाने वाला हूँ। ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में करके सारे क्वेश्चन ख़त्म कर देंगे, नहीं। हाँ, तैयार हो जाओ कि आज एक घंटा से ज़्यादा की क्लास होने वाली है और आज ही की क्लास में इसको ख़त्म कर दिया जाएगा, ठीक है। आइए पहले प्रश्न पढ़िए। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए जहां एपी का प्रथम पद ए, सार्वंतर डी और एनवा पद ए एन है। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच प्रश्न है। ए का मान दिया है, डी का मान दिया है, एन का मान दिया है, ए एन बताना है पहला प्रश्न में। दूसरा में ए दिया है, डी निकालना है, एन आपको दिया है, एन निकालना है, एन दिया है। इस तरह से आपको प्रश्न दिया है। सारे प्रश्नों को हम लोग बना लेंगे। बस एक फार्मूला आप लोग को याद होना चाहिए और A D N A N क्या है ये बातें आपको समझ में आना चाहिए। तो इसको तो मैंने पहले ही पढ़ा चुका हूँ, तो इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। चलिए सबसे पहले प्रश्नावली डालिए अपने अपने कॉपी में। प्रश्नावली, prashnavali 5.2, ठीक है। 5.2 का पहले का पहला प्रश्न है, क्या है? जो जो दिया उसको लिख लो। ए बराबर सात दिया है, डी बराबर तीन दिया है, एन बराबर आठ दिया है और आपसे ए एन का मान पूछा गया है, ठीक है। ये आपका प्रश्न है। आइए अब यहाँ पर हमें ए एन पूछा गया है, ए डी एन दिया है, तो आपको ए एन का फॉर्मूला याद होना चाहिए। ये अंतिम पद होता है, एन मतलब अंतिम पद, ठीक है। यानी हमारा यहाँ पर बस ये फॉर्मूला लगा देंगे, ए एन बराबर क्या होता है फॉर्मूला। फॉर्मूला सबको याद होना चाहिए मेरे भाई, फॉर्मूला याद नहीं रहेगा तो फिर तो दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। हाँ, ए एन का फॉर्मूला होता है ए प्लस N minus one into D, ठीक है। A plus N minus one into D, इसको याद कर लो, हर जगह काम में आएगा। तो यहाँ देखिए हमें ए एन ही बताना है, तो ए एन बराबर ए का मान दिया है सात प्लस एन आठ दिया है, आठ माइनस एक और डी का मान तीन दिया है। यहाँ से ए एन बराबर ये सात प्लस आठ में से एक जाएगा, कितना आएगा सात इंटू तीन, ठीक है। यहाँ से ए एन बराबर ये सात प्लस सात के पहाड़ा तीन बार पढ़ोगे सत्तरी का इक्कीस, यानी हमारा ए एन बराबर हो जाएगा इक्कीस और सात को जोड़ देंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा, यानी ए एन का जो मान आएगा अट्ठाईस आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए इसका दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है जो जो दिया है ना उसको पहले लिख लिया करो, ठीक है। ए का मान आपको दिया है, ए का मान दिया है माइनस अठारह, डी का मान नहीं दिया है क्वेश्चन मार्क्स, और एन का मान दस दिया है, एन का मान दस दिया है और ए एन का मान जीरो दिया है, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर इस बार डी पूछा गया तो डी के लिए फार्मूला क्या होता है, तो डी के लिए एक भी कोई फार्मूला नहीं होता। क्यों? देखो आपको जब ए एन पता है ना तो ए एन से ही सारे ए भी निकाल सकते हो, डी भी निकाल सकते हो, एन भी निकाल सकते हो और एन भी निकाल सकते हो, ठीक है। आइए तो ए एन का फार्मूला आपको तो याद है, क्या होता है, A plus N minus one into D. मैं बार बार इसलिए फार्मूला लिख रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। अब ए एन का मान इस बार दिया है जीरो बराबर, ये देखिए जब बीच में बराबर का साइन लगता है तो यहाँ पर इम्प्लाई डेट का साइन देना जरूरी है, ठीक है। अब ए क्या दिया है भाई, माइनस अठारह प्लस एन कितना दिया है दस माइनस एक, और डी तो नहीं दिया है तो डी को डी रखेंगे क्योंकि इसी का मान निकालना है। तो यहाँ से ये देखो जीरो हो जाएगा बराबर ये माइनस अठारह, दस में से एक जाएगा नौ हो जाएगा, नौ से और डी से कर देंगे तो नौ डी हो जाएगा, डायरेक्ट मैंने कर दिया, ठीक है। अब ये माइनस अठारह है ना, बराबर के इस साइड लाएंगे तो ये प्लस अठारह हो जाएगा, ठीक है। पता है ना कि चिन्ह चेंज हो जाता है, बराबर नौ डी। अब डी में नौ गुना कर रहा है, बराबर में आएगा तो भाग कर देगा, तो माइनस अठारह बटा नौ हो जाएगा बराबर डी। नौ को इसमें दो से भाग दे देंगे अठारह, यानी हमारा माइनस डी बराबर दो। आप लिख सकते हो कि डी का जो मान आएगा माइनस दो होगा, ठीक है। डी का मान माइनस दो होगा। हाँ एक गलती हुआ है, गलती क्या हुआ भाई, हम मैंने कहा कि माइनस है इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो भाई प्लस ना होगा फिर माइनस क्यों, गलती से कभी कभी बोलते हैं कुछ और लिख देते हैं कुछ और, ये प्लस दो होगा, ठीक है, क्योंकि माइनस है, बराबर के सभी साइड लाएंगे तो प्लस में बदल गया था, ठीक है, होता रहता है, इतना छोटी छोटी बात, ठीक है ना। चलिए थर्ड क्वेश्चन, थर्ड में क्या है कि ए का मान नहीं दिया है यानी क्वेश्चन मार्क्स, और डी का मान दिया है माइनस तीन, और एन का मान दिया है अठारह, और ए एन का मान दिया है माइनस पाँच। ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एन का फॉर्मूला लिखेंगे। क्या होता है, A plus N minus one into D. N क्या है भाई, एन है माइनस पाँच बराबर ए क्या है नहीं दिया है तो इसको ज्यों का त्यों, प्लस एन कितना दिया है अठारह माइनस वन, और डी कितना है माइनस तीन। यहाँ से माइनस पाँच बराबर ए नहीं दिया है, अब ये देखो अठारह में से एक जाएगा सत्रह, सत्रह को माइनस तीन से गुना करेंगे तो क्या होगा सत्रह ती इक्यावन, ठीक है, सत्रह ती इक्यावन। यहाँ देखो ये प्लस था और ये माइनस था तो माइनस हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये देखो ये माइनस पाँच है और ये माइनस इक्यावन है, इधर आएगा तो प्लस इक्यावन हो जाएगा बराबर में ए, ठीक है। अब देखिए इक्यावन और ये माइनस पाँच, माइनस प्लस माइनस होता है, इक्यावन में से पाँच जाएगा छियालीस आ जाएगा बराबर ए, यानी हमारा ए का जो मान आ गया वो क्या आया छियालीस। और एक बात याद रखिएगा, जब बीच में इक्वल का साइन लगे तो यहाँ बराबर नहीं बल्कि इम्प्लाई डेट का साइन देना होता है, ठीक है। ये सब सीखो, बच्चे नहीं हो अब। चलो भाई ये तो हो गया थर्ड क्वेश्चन। अब हम लोग इसका फोर देखेंगे क्वेश्चन। अच्छा ब्लर तो नहीं हुआ ना कैमरा मेरा, कभी कभी ब्लर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, ए का मान हमें दिया है, ए का मान है माइनस अठारह पॉइंट नौ, ठीक है, और डी का मान भी दिया है। क्या है डी का मान भाई, दो दशमलव पाँच है। क्या है, दो दशमलव पाँच, और एन का मान नहीं दिया है और ए एन का मान हमें दिया है। क्या दिया है, तीन दशमलव छः। इस प्रश्न से घबराना बिल्कुल नहीं है, पॉइंट में दिया है तो ठीक है। सबसे पहले आप वो लगाओ फार्मूला, ए एन बराबर, अब तो याद हो गया होगा, A plus N minus one into D.
एन कितना दिया है, एन हमें तीन पॉइंट छः दिया है, ए कितना दिया है माइनस अठारह पॉइंट नौ प्लस एन नहीं दिया है तो एन माइनस वन कर देंगे, और डी दिया है दो दशमलव पाँच। यहाँ से देखो तीन दशमलव छः बराबर माइनस अठारह पॉइंट नौ, इसको इससे गुना कर देंगे, ठीक है, एन से और दो दशमलव पाँच से तो ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच, माइनस वन को इससे करेंगे तो माइनस दो दशमलव पाँच, ठीक है। अब चलो यहाँ एन रहेगा क्योंकि एन और दो दशमलव पाँच से करेंगे तो दो दशमलव पाँच एन हो जाएगा। अब ये देखो तीन दशमलव छः, ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा अठारह दशमलव नौ, और ये माइनस इधर भी जाएगा तो ये भी प्लस हो जाएगा दो दशमलव पाँच बराबर यहाँ आ गया दो दशमलव पाँच एन, ठीक है। अब देखो इसको जोड़ेंगे तो पता है कितना होगा, इसको जोड़ने पर हमें पच्चीस दशमलव जीरो हो जाएगा, जोड़कर देख लो, ठीक है, बराबर दो दशमलव पाँच एन। अब देखो ये गुना कर इधर आएगा तो भाग कर देगा, तो यहाँ से दो दशमलव पाँच सॉरी पच्चीस दशमलव जीरो बटा ये दो दशमलव पाँच हो जाएगा बराबर में एन। यहाँ से देखो ये दशमलव से दशमलव खत्म, पच्चीस दहा दो सौ पच्चीस, दो सौ पचास, यानी हमारा एन का जो मान आ गया दस आ गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है, हो गया कंप्लीट, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पाँच नंबर देखो, ए का मान दिया है तीन दशमलव पाँच और डी दिया है जीरो और एन दिया है एक सौ पाँच और एन नहीं दिया है, एन हमसे पूछा गया है, तो वही फार्मूला लगा दो एन का। एन का फार्मूला होता है A plus N minus one into D. N कितना है भाई, नहीं दिया है, तो एन बराबर ए कितना है तीन दशमलव पाँच प्लस एन एक सौ पाँच माइनस एक और डी है जीरो। यहाँ से एन बराबर तीन दशमलव पाँच, इसको क्या करेंगे, जब इससे गुना करोगे तो सब जीरो कर देगा, जीरो माइनस जीरो, यानी हमारा एन का जो मान आ जाएगा तीन दशमलव पाँच आ जाएगा। समझ में आया? तो इस तरह से हमारा पहला प्रश्न कंप्लीट होता है और इस प्रश्न से आप लोग को एन का फार्मूला अब अच्छे से याद हो गया होगा, जो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आगे आने वाले क्वेश्चन के लिए। अब आइए क्वेश्चन नंबर टू देखिए, निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य दीजिए। यहाँ पर आपको ऑप्शन वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ऑप्शनल है। गिवन है कि दिया है कि ए पी दिया है, ए पी में कि दस सात चार डॉट डॉट का तीसवा पद क्या होगा। आइए क्वेश्चन नंबर दो का पहला क्वेश्चन है कि एपी में दिया है कि दस सात चार डॉट डॉट का तीसवा पद, ठीक है, कैसे निकालोगे? सबसे पहले देखो यहाँ से ए का जो मान है दस है, ठीक है, और यहाँ से हम डी निकाल लेंगे। डी मतलब सार्वंतर, सार्वंतर निकालने का फॉर्मूला पता है ना कि दूसरा पद में से पहला पद को माइनस कर देंगे, तो सात माइनस दस क्या हो जाएगा भाई, माइनस तीन, यानी डी आ गया माइनस तीन। तीसरा पद पूछा है तो जोन सा पद पूछा जाता है, जब भी आपको क्वेश्चन में जो पद पूछा जाता है उसका फॉर्मूला देखो, यानी हमें ए थर्टी यानी तीसरा पद पूछा गया है, जो पूछा जाता है उससे एक कम कर लो, ए प्लस उनतीस डी कर लो, ए प्लस उनतीस डी, जो पूछा जाएगा उससे एक कम कर लेना होता है। prashnavali 5.1 में हम लोग सीख लिए थे। तो ए तीस बराबर ए का मान है दस और प्लस दो नहीं उनतीस गुना डी का मान है माइनस तीन। यहाँ से ए तीस बराबर ए दस उनतीस के पहाड़ा तीन बार पढ़ोगे तो कितना आएगा, सतासी, सतासी प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ से ए तीस का जो मान हो जाएगा सतहत्तर हो जाएगा, क्योंकि घटाएंगे तो बड़ा का साइन रहेगा, तो ये हमारा सतहत्तर आंसर हो जाएगा। अब इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा आप मिला करके चेक कर लो, B number, C number, C number is correct answer होगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब आपको यदि ये क्वेश्चन दे दे तो बना दोगे ना, कहो सर थोड़ा सा ये फ्रैक्शन में भिन्न में आप बना दो, चलो ठीक है बना देते हैं। माइनस तीन माइनस एक बटा दो और दो है, ऐसा क्वेश्चन हमारे एक नंबर में पूछा जाएगा, ठीक है ना। एपी में दिया है माइनस तीन माइनस एक बटा दो दो डॉट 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 का ग्यारहवा पद, ग्यारहवा पद, ठीक है। अब चलो ए का मान जो दिया है ये माइनस तीन दिया है, यहाँ से डी निकालेंगे, डी मतलब दूसरा पद माइनस पहला पद, दूसरा पद क्या है माइनस एक बटा दो माइनस पहला पद क्या है माइनस तीन, ठीक है। तो डी बराबर हो जाएगा ये माइनस एक बटा दो माइनस माइनस प्लस, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, तो डी बराबर हो जाएगा, दोनों का एलसीएम लेंगे दो, इसको भाग देंगे एक बार में एक और माइनस एक से करेंगे एक प्लस, इसको भाग देंगे दो बार में दो और तीन से करेंगे छः, तो हमारा डी का जो मान आ जाएगा छः में से एक जाएगा पाँच बटा दो। हमें से ग्यारहवा पद पूछा गया है तो लिखेंगे ग्यारहवा पद, ग्यारहवा पद मतलब ए इलेवन, क्या हो जाएगा, उससे एक कम कर देंगे, ग्यारहवा पूछा है तो ए प्लस दस डी कर देंगे। ए का मान हो जाएगा माइनस तीन और दस और डी का मान पाँच बटा दो है। यहाँ से इसको भाग दे देंगे, कटा देंगे, दो पाँचे दस। अब देखो हमारा ये माइनस तीन हो गया प्लस यहाँ क्या है पाँच और पाँच गुना कर देंगे भाई, ये हो जाएगा तुम्हारा पच्चीस। पच्चीस में से तीन घटाओगे तो क्या मिलेगा, हमें मिलेगा बाईस। ये हो गया हमारा आंसर, यानी ग्यारहवा पद जो होगा हमारा बाईस हो जाएगा। समझ में आया? कोई दिक्कत है किसी को? नहीं है ना? चलिए, तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा बाईस, वहाँ पर बी पर टिक लगा देंगे। ये देखो इस पर टिक लगा देंगे, हो गया। अब चलिए तीन नंबर, तीन नंबर क्या है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों के पदों को ज्ञात कीजिए। रिक्त खानों के पदों को ज्ञात कीजिए, मतलब यहाँ पर आपको प्रश्न तीन में एक दो तीन चार पाँच प्रश्न दिया गया है और इनके बीच बीच वाला कभी पहला कभी लास्ट, मतलब इसके बीच वाला सारे संख्या को निकालना है जो रिक्त हैं। रिक्त मतलब खाली। ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है। ऐसे प्रश्न में बच्चों का कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है, मेरे को पता है, ठीक है। आइए इस प्रश्न को बनाते हैं। सबसे पहले हम प्रश्न संख्या तीन को बनाते हैं। तीसरा का पहला ये है दो कोमा और यहाँ पर ये दूसरा पद खाली है और ये दिया है छब्बीस, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे बनाएंगे। सबसे पहले तो हमें पता है कि पहला पद दिया है, दूसरा पद नहीं दिया, तीसरा पद भी दिया है, यही है ना प्रश्न में, तो यही है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ से लिख लेंगे कि ए का जो मान दिया है ये दो दिया है और अंतिम पद, अंतिम पद को हम लोग ए एन से सूचित करते हैं, यानी ए एन भी दिया है छब्बीस। हमें दूसरा पद निकालना है। दूसरा पद मतलब ए टू। ए टू का फॉर्मूला क्या होता है भाई, A plus D, A plus D. तो यदि हमें ए पता रहता और साथ में डी, तो हम लोग आराम से ए टू निकाल देते दूसरा पद, लेकिन यहाँ पर हमें यही नहीं पता है, तो फिर कैसे करेंगे भाई, फिर तो दिक्कत हो जाएगी ना, नहीं निकल पाएगा, कैसे करोगे। तो देखो इसके लिए हम अपना एक मेथड लगाएंगे कि हमें तीसरा पद दिया है, क्या है तीसरा पद, छब्बीस। तो लिखेंगे ए थ्री जो दिया है वो दिया है कितना, छब्बीस, और ए थ्री का मतलब होता है A plus two D, A plus two D, क्योंकि ए थ्री का formula A plus two D होगा बराबर छब्बीस। हम ऐसा काम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें डी की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि डी की हमें ज़रूरत है, ठीक है। चलिए अब प्रश्न संख्या तीन देखिए, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों को पदों को ज्ञात कीजिए।
यहाँ पर रिक्त खाना है और उन सबको बनाना है। इसमें प्रश्न संख्या तीन में पांच प्रश्न है और सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है मेरे भाई, ठीक है। तो आइए प्रश्न संख्या तीसरा का पहला को बनाते हैं। ये दो दिया है, दूसरा पद हमें नहीं दिया है, यही निकालना है, और ये तीसरा पद भी दिया है, ठीक है। कैसे बनाओगे? तो सबसे पहले जो दिया है ना उसको लिखेंगे। ए बराबर यानी पहला पद दो दिया है, दूसरा पद हमें क्या करना है भाई, निकालना है, और तीसरा पद भी दिया है छब्बीस, तीसरा पद भी दिया है छब्बीस, ठीक है। अब दूसरा पद को निकालने के लिए हमें ए और डी का मान चाहिए। ए का तो मान है, डी का मान नहीं है, तो कैसे निकालोगे? तो इसके लिए उपयोग करेंगे हम ए थ्री। ए थ्री हमें दिया है, कितना दिया है, छब्बीस, और आपको पता है कि ए थ्री का जो फार्मूला होगा ए प्लस टू डी, जितना पूछा जाएगा उससे कम हो जाता है, बराबर छब्बीस। ए का मान भी दिया है दो, तो दो रखेंगे, अब प्लस टू डी बराबर हो गया छब्बीस। बीच में बराबर का साइन है ना, इम्प्लाई डेट का साइन देंगे। अब यहाँ से ये टू डी बराबर ये छब्बीस और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, तो हमारा हो जाएगा टू डी बराबर छब्बीस में से दो जाएगा, ये चौबीस हो जाएगा। और डी में टू क्या कर रहा है, मल्टीपल, इक्वल के साइड जाएगा तो डिवाइड कर देगा, चौबीस बटा दो, ये बारह बार में कट जाएगा, यानी हमारा डी का जो मान आ गया बारह। अब डी का मान बारह आ गया, हमें दूसरा पद चाहिए, तो दूसरा पद का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस डी। तो दूसरा पद बराबर ए का मान देखो तो कितना पहले से दिया है दो, और डी का मान लाए हो बारह, यानी हमारा ए टू हो जाएगा बारह और दो चौदह, ये हमारा आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए अब इसका दूसरा प्रश्न देखिए। देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत अच्छा। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है कि पहला पद नहीं दिया है, ठीक है जी, दूसरा पद दिया है तेरह, और तीसरा पद भी नहीं दिया है, चौथा पद दिया है तीन। ये भी बहुत ही मस्त प्रश्न है, घबराना बिल्कुल नहीं है, आसान प्रश्न है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो दिया है उसको लिखेंगे। हमें ए टू यानी ए दूसरा पद दिया है तेरह, इसका मतलब क्या होता है भाई, ए दूसरा पद का मतलब ए प्लस डी बराबर तेरह। अच्छा एक बात बताओ, यदि मैं ए बराबर कर दूं तो ये तेरह और ए प्लस कर जाएगा तो माइनस, ऐसा कर सकता हूँ, ठीक है। अब हमें चौथा पद दिया है ए फोर, ए फोर कितना दिया है तीन, ए फोर का मतलब ए प्लस थ्री डी बराबर तीन। अब देखो जो ए है ना, यहाँ पर ए, इस ए के मान लिख देंगे। यहाँ जो ए है, ए का मान क्या है, तेरह माइनस डी, तो ए की जगह रख देंगे तेरह माइनस डी अब प्लस तीन डी बराबर तीन। ठीक है, अब ये देखो तीन डी में से एक डी घटेगा तो दो डी आएगा, और बीच में जो इक्वल का साइन है उसके बदले इम्प्लाइड एड का साइन लिखना बिल्कुल नहीं भूलना है। बराबर में क्या है भाई, तीन, और ये प्लस कर जाएगा तो माइनस, यहाँ से टू डी बराबर तेरह में से तीन जाएगा दस। अब यहाँ से डी बराबर क्या हो जाएगा, दस बटा दो, दो पाँचे दस। ठीक है, अब यहाँ देखो डी का जो मान आ गया पाँच आ गया, डी का मान पाँच आ गया, डी भी निकल गया और डी ही तो निकला है, अभी ए कहाँ निकला है, ए तो निकला ही नहीं। तो अब हम क्या करते हैं, इस डी का मान को, ठीक है ना, इस डी के मान को यदि मैं इसमें रख देता हूँ, इसको मान लेता हूँ समीकरण एक, इसको मैंने मान लिया समीकरण एक। अब डी के जो मान है हम समीकरण एक में रख देंगे तो ए का मान निकल जाएगा। तो यहाँ पर जगह नहीं है तो यहाँ पर कर लेते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में डी का मान, डी का मान देने पर, डी का मान देने पर क्या है समीकरण एक, ए बराबर तेरह माइनस डी, यानी ए बराबर हो जाएगा तेरह और डी का मान है पाँच, यानी ए का मान हो जाएगा तेरह में से पाँच जाएगा आठ आएगा ना, आठ आ जाएगा। ए का मान आ गया आठ, हमें वही तो चाहिए ए। अब हमें क्या चाहिए, ए थ्री चाहिए, ए थ्री, ए थ्री का formula A plus two D. यहाँ देखो ए थ्री बराबर ए का मान आठ और प्लस टू गुना डी का मान दिया है पाँच, ठीक है, देख लो डी का मान पाँच। तो यहाँ से ए थ्री बराबर आठ प्लस पाँच दूनी दस, यानी हो गया ए थ्री बराबर दस और आठ अठारह, ये हमारा आंसर। ठीक है, समझ में आ गया? कोई डाउट है किसी को? नहीं है ना? तो प्रश्न संख्या हमारा आ, दो भी कंप्लीट हो गया, पहला पद और तीसरा पद हम लोग निकाल लिए। चलिए और भी इसमें प्रश्न है, ऐसा नहीं कि सिर्फ यही प्रश्न है, इसमें और प्रश्न है तो उन प्रश्न को भी सॉल्व करेंगे, एक भी प्रश्न को छोड़ने का नहीं। तीसरा देखो, तीसरा है, पहला पाँच दिया है, दूसरा पद नहीं दिया है, तीसरा पद नहीं दिया है और चौथा दिया है नौ पूर्णांक एक बटा दो। इससे भी घबराना नहीं है, आसान है। सबसे पहले तो देखो यहाँ पर ए का मान जो दिया है पाँच और ए फोर का जो मान दिया है इसको तोड़ देंगे, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, उन्नीस बटा दो। अब क्या करेंगे, हमें दूसरा पद निकालना है। तो दूसरा पद कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, आ, ए तो पता है, डी का मान निकाल लेते हैं। तो हमारा ए फोर दिया है ना, ए फोर दिया है उन्नीस बटा दो। ए फोर का फॉर्मूला होगा ए प्लस थ्री डी बराबर उन्नीस बटा दो। ए का मान है पाँच प्लस थ्री डी बराबर उन्नीस बटा दो। अब क्या करेंगे, ये जो दो है ना बराबर में भाग कर रहा है, इस साइड आएगा तो क्या कर देगा, इस साइड आएगा तो हमें गुना कर देगा। यहाँ पर दो आकर के पाँच और प्लस तीन डी में गुना कर दिया बराबर उन्नीस। तो यहाँ देखो क्या होगा, दो पाँचे दस प्लस दो तिया छः, डी बराबर उन्नीस। यहाँ से छः डी बराबर ये उन्नीस है, ये प्लस हो जाएगा तो माइनस, यहाँ से हो जाएगा छः डी बराबर नौ। तो डी बराबर करेंगे तो नौ बटा छः कटा देंगे, तीन तिरी का नौ, तीन दूना छः, तो डी का मान हो जाएगा तीन बटा दो। ठीक है, डी का मान आ गया तीन बटा दो। अच्छा दिख नहीं रहा आप लोगों को, सॉरी, कभी कभी ब्लर हो जा रहा है, मेरा कैमरा ख़राब हो चुका है, इसको चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, कर देंगे बहुत जल्द। तो डी का मान हो गया तीन बटा दो। ये सब सीख लो, सब चीज़ शायद आपको ब्लर हो गया होगा तो नहीं दिखा होगा मेरे ख्याल से, बट यहाँ पर सोल्यूशन देख लो। ठीक है, डी का मान मैंने तीन बटा दो ला दिया। अब क्या करेंगे भाई, अब हम आ, क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, दूसरा पद और तीसरा पद निकालेंगे, क्योंकि हमें ए भी पता चल गया, डी भी पता चल गया। तो दूसरा पद ए टू क्या होता है फार्मूला, ए प्लस डी। तो ए टू बराबर हो जाएगा, ए का मान कितना है पाँच, पाँच प्लस तीन बटा दो। इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, एक और दो का एलसीएम दो, भाग देंगे दो बार में, दो ले और पाँच से करेंगे दस, इसको भाग देंगे एक बार में, एक और तीन से करेंगे तीन, दस और तीन जोड़ेंगे तेरह बटा दो आ गया दूसरा पद। अब तीसरा पद निकालना है, ये हो जाएगा ए प्लस टू डी। तो ए थ्री बराबर ए का मान पाँच, दो गुना डी का मान है तीन बटा दो, कटा दो दो दो, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच तीन आठ। दूसरा ए, दूसरा पद तेरह बटा दो, तीसरा पद आठ। आंसर समझ में आ रही बात है ना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इसको जो तेरह बटा दो है इसको आप ए, क्या कर सकते हो, भाग दे करके भिन्न में भी लिख सकते हो, पूर्णांक में दो छः का बारह और एक तेरह बटा छः पूर्णांक एक बटा दो हो जाएगा। तेरह बटा दो भी लिखोगे तो सही है, नहीं तो छः पूर्णांक एक बटा दो भी लिखोगे तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो प्रश्न संख्या तीन हमारा कंप्लीट। अब हम चार देखेंगे। ये सारे प्रश्न बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चार नंबर देखिए क्या है। चार नंबर में है कि माइनस चार यानी पहला पद दिया है, दूसरा पद भी नहीं दिया, तीसरा पद भी नहीं, चौथा पद भी नहीं, पांचवा भी नहीं, छठवां दिया है। तो जस्ट जिस तरह से मैंने प्रश्न संख्या तीन बनाया ना, वैसे ही ये भी बनेगा। सबसे पहले ए बराबर हमें माइनस चार दे दिया है और ए सिक्स दिया है छः। इसी की मदद से हम डी का मान निकाल देंगे, फिर उसके बाद ये निकल जाएगा। ए सिक्स बराबर छः दिया है। ए सिक्स का मतलब क्या है, ए प्लस फाइव डी बराबर छः। अब ए का मान हमें दिया है माइनस चार प्लस पाँच डी बराबर छः। यहाँ से पाँच डी बराबर ये छः, ये माइनस से इधर जाएगा तो प्लस, तो ये हो जाएगा पाँच डी बराबर दस। यहाँ से डी बराबर करेंगे तो दस बटा पाँच, क्योंकि ये भाग गुना कर रहे इधर आएगा तो भाग कर देगा, यानी डी का मान आ गया हमारा दो। डी का मान आ गया, ए का मान आ गया। अब दूसरा तीसरा चौथा पांचवा पद निकाल लेंगे। चलिए, ए दूसरा का फॉर्मूला क्या होगा, ए प्लस डी हो जाएगा, मतलब ए का मान माइनस चार और डी का मान दो, माइनस चार और दो क्या हो जाएगा, माइनस दो, ठीक है। उसके बाद ए तीसरा निकालेंगे, A plus two D, A का मान माइनस चार प्लस टू और डी का मान क्या है, दो ना दो, तो यहाँ से माइनस चार और दो दूनी के चार, चार में से चार जाएगा जीरो। ए फोर निकालेंगे, ए प्लस थ्री डी, तो ए का मान माइनस चार प्लस थ्री डी का मान दो, यहाँ से हो जाएगा माइनस चार, तीन दूना छः, छः में से चार जाएगा, ये हो जाएगा दो, ठीक है। ए फाइव निकालेंगे, A plus four D, A का मान माइनस चार प्लस फोर डी का मान दो, तो माइनस चार, चार दूनी आठ, आठ में से चार जाएगा चार, ये हमारा आंसर। ये तो बहुत जल्द बन गया। ए डी का मान आ गया तो समझो कोई भी पद आप निकाल दोगे। चलो अब पांचवा प्रश्न इसका देखते हैं।
पाँच नंबर क्या है भाई? पाँच नंबर है कि पहला पद नहीं दिया है, इस बार पहला पद नहीं दिया है, दूसरा पद अड़तीस दिया है, तीसरा पद भी नहीं दिया है, चौथा पद भी नहीं दिया है, पांचवा पद दिया है और छठवां पद भी दिया है। ठीक है, चलिए अब देखिए इस प्रश्न को बनाइए। सबसे पहले क्या करते हैं, आ, पहला नहीं दिया है, दूसरा दिया है और लास्ट वाला दिया है, यानी छठवां दिया है। ठीक है, तो लिखेंगे ए टू जो दिया है अड़तीस दिया है, ठीक है, और ए सिक्स जो दिया है माइनस बाईस दिया है। अब क्या करेंगे भाई, ए टू का मतलब क्या है, ए प्लस डी बराबर अड़तीस। यहाँ से हम ए बराबर करेंगे तो क्या हो जाएगा, अड़तीस माइनस, प्लस है तो माइनस हो जाएगा डी। इसको मान लो समीकरण एक। अब हम चलते हैं इससे, ए सिक्स दिया है, ए दिया है माइनस बाईस, ए सिक्स का मतलब ए प्लस फाइव डी बराबर माइनस बाईस। अब ये देखो ए का मान हमें पहले से देखो समीकरण फर्स्ट में पता है क्या है, अड़तीस minus D plus five D बराबर माइनस बाईस। यहाँ से देखो अड़तीस में से हाँ अड़तीस और पाँच को जोड़ देंगे, अड़तीस और पाँच कितना हो जाएगा, मिस्टेक हो रहा है क्या, नहीं नहीं, ये अड़तीस अलग है और डी डी जुड़ाएगा। तो क्या करता हूँ कि पाँच में से ये पाँच डी में से डी जाएगा तो चार डी हो जाएगा बराबर, ये माइनस बाईस है और ये प्लस है ना, इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। यहाँ से चार डी बराबर दोनों को जोड़ेंगे तो चालीस और बीस साठ हो जाएगा, बड़ा का साइन है माइनस। यहाँ से डी बराबर करेंगे तो साठ बटा चार हो जाएगा, कटा देंगे कितने बार में, चार एक बार में और ये दो चार पचे बीस, पंद्रह बार में, तो डी का जो मान आ जाएगा माइनस पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, अब चलो डी का मान पता लग गया अभी, लेकिन हमें ए का मान तो पता नहीं लगा ना, तो इस डी के मान को समीकरण एक में रख देंगे, ए का मान आ जाएगा। लिखेंगे समीकरण एक में डी का मान, डी का मान देने पर क्या है डी का मान भाई, डी का मान है क्या है, पहले समीकरण एक लिखो। समीकरण एक है ए बराबर अड़तीस माइनस डी। तो ए बराबर अड़तीस माइनस और डी का मान है पहले से माइनस पंद्रह, तो ये हो जाएगा अड़तीस माइनस माइनस प्लस, दोनों को जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दोनों को जब जोड़ेंगे तो आठ पाँच तेरह की तीन, तीन एक चार एक पाँच, ये तिरपन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तिरपन। ए का मान हमारा तिरपन आ गया। तो अब हमें क्या निकालना है, ए का मान यानी पहला पद निकल गया, तीसरा चौथा पांचवा निकालना है। ए थ्री क्या हो जाएगा, ए प्लस टू डी। तो ए का मान है तिरपन प्लस टू और डी का मान है माइनस पंद्रह, तो ये हो जाएगा तिरपन पंद्रह दूना तीस, घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, तीस बीस पचास, ये तेईस आ गया। अब चौथा निकालो, A plus three D, A का मान तिरपन प्लस थ्री गुना डी का मान माइनस पंद्रह, तो यहाँ से तिरपन पंद्रह ती पैंतालीस, यहाँ से देखो तिरपन में से पैंतालीस जाएगा तो पचास और तीन आठ, आठ हो गया। ए फाइव निकालेंगे, A plus four D, A का मान कितना है तिरपन प्लस फोर और डी का मान है माइनस पंद्रह, ये तिरपन है, पंद्रह चौका साठ, यहाँ से घटा देंगे कितना आएगा माइनस सात। ये पांचवा आ गया, ये चौथा आ गया और ये तीसरा आ गया। हमने सारे मान निकाल लिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को, नहीं है ना। तो प्रश्न संख्या पाँच हमारा कंप्लीट हो गया। अब चलो छः नंबर देखते हैं, नहीं छः नहीं है, चौथा प्रश्न देखेंगे। ये बोला है एपी के तीन आठ तेरह अठारह डॉट डॉट का कौन सा पद अठहत्तर है। ये बोला है कौन सा पद अठहत्तर है, हमको पता नहीं है कौन सा पद अठहत्तर है, लेकिन हम लोग बना सकते हैं इसको कैसे भाई। आइए प्रश्न संख्या चार। सबसे पहले तो हमें इसमें क्या क्या भाई दिया है, देखो पहला पद दिया है ना, ए का मान तीन दिया है। अब इसमें और और हम देखो लगातार पद दिया है एपी में है तो हमें यहाँ से डी निकल जाएगा। डी मतलब दूसरा पद माइनस पहला पद, दूसरा पद कितना है आठ, आठ माइनस तीन यानी ये हो जाएगा पाँच, दूसरा पद पाँच हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में बातें आ रही है, ठीक है। अब कौन सा पद अठहत्तर है, कौन सा पद अठहत्तर है यानी अंतिम पद, मतलब तीन आठ तेरह अठहत्तर डॉट डॉट ऐसे करके कौन सा पद अठहत्तर होगा, यानी हमें अंतिम पद जो दिया है कितना दिया अठहत्तर, यानी हमारा ए एन का जो मान है वो हमें अठहत्तर है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एन का मान ज्ञात करना होगा, क्योंकि अंतिम पद मतलब बोल रहा है कौन सा पद अठहत्तर होगा, यानी एनवा पद पूछ रहा है, यानी हमारा एन का मान दिया है तो एन के फार्मूला से हम एन निकाल सकते हैं। एन का फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. N हमें दिया है पहले से भाई अठहत्तर बराबर, ए का मान भी तीन दिया है, एन हमसे पूछ रहा है और डी का मान हमने पाँच लाया, तो यहाँ से अठहत्तर बराबर ये तीन प्लस पाँच को एन से करेंगे पाँच एन, पाँच को एक से करेंगे पाँच, यहाँ से ये अठहत्तर और ये प्लस कर जाएगा तो माइनस और ये माइनस कर जाएगा तो प्लस बराबर ये पाँच एन। अठहत्तर में से तीन घटाएंगे पचहत्तर, पचहत्तर और पाँच अस्सी, अस्सी बराबर पाँच एन, एन में पाँच गुना कर रहा है बराबर में जाएगा तो भाग कर देगा, अस्सी बटा पाँच बराबर पाँच एन, कटा देंगे सोलह बार में, तो पाँच कहाँ से रहेगा भाई, इधर आ गया तो यानी एन का जो मान होगा वो सोलह होगा, एन का मान सोलह होगा। तो लास्ट में आप लिख सकते हो कि अतः ए पी का तीन आठ तेरह अठारह का सोलहवां पद अठहत्तर होगा। कौन सा पद, सोलहवां पद लिख देंगे। अतः ए पी तीन आठ तेरह अठारह डॉट डॉट का सोलहवां पद, सोलहवां पद अठहत्तर है, ठीक है, हो गया चार नंबर कंप्लीट, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पाँच नंबर देखिए, बोला है इसमें दो प्रश्न हैं, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में से प्रत्येक श्रेणी में कितने पद हैं, इसमें कितने पद हैं, कितने पद है यानी एन का मान ज्ञात करना है, और यहाँ भी कितने पद है, एन का मान ज्ञात करना है। आसान है, ठीक है। प्रश्न संख्या पांचवा का पहला, सात तेरह उन्नीस डॉट डॉट दो सौ पाँच है, है ना। आइए सबसे पहले ए का मान हमें दिया है सात, डी का मान निकाल लेंगे, दूसरा पद माइनस पहला पद, दूसरा पद क्या है तेरह, पहला पद है सात, तेरह में सात जाएगा, सात छः तेरह, ये आ जाएगा डी का मान, और साथ में एन भी दिया है दो सौ पाँच, एन का मान ज्ञात करना है। तो एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D बराबर दो सौ पाँच। यहाँ से ए का मान हमें दिया है, लिखेंगे सात प्लस एन नहीं दिया है, डी दिया है छः बराबर दो सौ पाँच।
यहाँ से हो जाएगा सात प्लस, इसको गुना करेंगे छः एन, छः को माइनस एक से करेंगे माइनस छः बराबर दो सौ पाँच। यहाँ देखो सात में से छः जाएगा एक हो जाएगा, और प्लस छः एन बराबर दो सौ पाँच। यहाँ हो जाएगा छः एन बराबर दो सौ पाँच, ये प्लस एक है ना, इधर जाएगा माइनस एक हो जाएगा, तो यहाँ से छः एन बराबर दो सौ चार, एन बराबर दो सौ चार बाटा छः कटा देंगे, छतरी अठारह और छः चौका चौबीस, यानी चौंतीसवां पद। इसमें कितने पद होंगे? चौंतीस। कितने होंगे? चौंतीस। लिखेंगे अतः समांतर श्रेणी में समांतर श्रेणी में चौंतीस पद होंगे, चौंतीस पद होंगे। ये हमारा आंसर। ठीक है, चलिए दूसरा दूसरा क्या प्रश्न है? दूसरा प्रश्न का अठारह पंद्रह, अठारह पंद्रह, ये पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो है, पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो, तेरह डॉट डॉट माइनस सैंतालीस। ठीक है, ये प्रश्न पूछा गया है। अब देखो क्या करते हैं, सबसे पहले कितने पद पूछा गया है ना, तो ए का मान दिया है अट्ठारह, डी का मान भाई कैसे निकालेंगे, दूसरा पद माइनस पहला पद। ठीक है, तो डी बराबर हो जाएगा, दूसरा पद क्या है, पंद्रह पूर्णांक एक बाटा दो माइनस अठारह, तो डी बराबर हो जाएगा पंद्रह दूना तीस, इसको तोड़ेंगे तो इकतीस बटा दो माइनस अठारह, कुछ नहीं तो एक लिख सकते हो, और बटा पर घटाव कर दो तो डी बराबर हो जाएगा दो और एक कैल्शियम दो, भाग देंगे एक बार में एक और एक इकतीस ले करेंगे इकतीस, इसको भाग देंगे दो बार में दो और अठारह से करेंगे छत्तीस, यानी डी बराबर हमारा हो जाएगा माइनस पाँच बटा दो। ठीक है, अब चलिए हमें ए एन का मान दिया है ना, ए एन का मान दिया है माइनस सैंतालीस, तो ए एन का फार्मूला होगा A plus N minus one into D बराबर माइनस सैंतालीस। ए का मान क्या है अट्ठारह प्लस एन का मान पता करना है, डी का मान दे दिया है माइनस पाँच बटा दो बराबर माइनस सैंतालीस। अब यहाँ देखो अट्ठारह प्लस और माइनस ले करेंगे माइनस पाँच बटा दो एन माइनस माइनस प्लस ये पाँच बटा दो बराबर माइनस सैंतालीस। ठीक है, अब देखो, अब क्या करते हैं, यहाँ से क्या कर लें, क्या करता हूँ कि ये जो प्लस वाला है ना, इनको छोड़ा करके जितना भी है इसको इधर लाते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस पाँच बाटा दो एन बराबर माइनस सैंतालीस, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, यहाँ पर कुछ नहीं तो एक, यहाँ भी कुछ नहीं तो एक। अब ये हो जाएगा माइनस पाँच बटा दो एन बराबर एक दो एक कैल्शियम दो, भाग देंगे दो बार में, दो और सैंतालीस ले करेंगे चौरानवे, इसको देंगे एक बार में, एक और पाँच से करेंगे पाँच, इसको भाग देंगे दो बार में, दो ले अठारह से करेंगे छत्तीस। यहाँ से माइनस पाँच बटा दो एन बराबर कितना हो जाएगा, जब इसको हमने आ, क्या किया भाई, ऐड किया तो ये हो जाएगा चौरानवे या पाँच, चौरानवे पाँच निन्यानवे, निन्यानवे और एक सौ, एक सौ पैंतीस हो जाएगा। और ग्रेटर का साइन माइनस है तो माइनस रखेंगे, बटे दो। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये दो जाएगा इधर गुना कर देगा तो माइनस दस एन हो जाएगा, और दो जाकर इधर गुना करेगा तो एक सौ सत्तर, दो सौ सत्तर हो जाएगा, माइनस है तो माइनस रहेगा, और ये माइनस और ये माइनस कट गया। अब यहाँ से एन बराबर करेंगे तो दो सौ सत्तर, अब बटे क्या हो जाएगा दस, जीरो से जीरो कट गया तो हमारा एन का जो मान आ गया सत्ताईस आ गया। यानी इसमें कितने पद होंगे भाई, सत्ताईस होंगे। लास्ट में लिखेंगे अतः समांतर समांतर श्रेणी में सत्ताईस पद हैं। ठीक है, ये हमारा आंसर। ठीक है, समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ रुक जाओ रुक जाओ, थोड़ा सा हवा आ गया, कंप्लीट हो गया। चलिए अगला देखिए, छः नंबर। छः नंबर क्या बोला है भाई, क्या ए पी ग्यारह आठ पाँच दो का एक पद माइनस एक सौ पचास है और क्यों? आइए देखते हैं है या नहीं है। क्वेश्चन नंबर छः। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ से हमें ए का मान ग्यारह, और ये ऑलरेडी बोला है ए पी में है, तो यहाँ से हम डी का मान निकाल लेंगे। ठीक है, डी का मान क्या हो जाएगा, डी का मान हो जाएगा A two minus A one, यानी ए टू का मान है आठ और ए वन है ग्यारह, तो ये आ जाएगा माइनस तीन। ठीक है, अब इसका आ, बोला है का एक पद माइनस एक सौ पचास है, एक पद यानी एनवा पद क्या है, मतलब ये जो माइनस एक सौ पचास है ये क्यों बोला है ना, और क्वेश्चन मार्क्स दिया है तो हमें पता नहीं है कि ये अंतिम पद है या नहीं है। ठीक है, तो मान लेते हैं इसको। ठीक है, माना ए पी का एनवा पद एक सौ पचास, ठीक है ना, इसको मान लेते हैं। माना कि माना कि एपी का एनवा पद एनवा पद माइनस एक सौ पचास है, ठीक है। यानी ए एन बराबर, इसको माने हैं, है नहीं, सिर्फ माने हैं, तो एन का formula A plus N minus one into D बराबर माइनस एक सौ पचास। ए का मान पता है, चलो दे दो ग्यारह, प्लस एन का मान पता है, नहीं पता है, यही तो पूछा जा रहा है। डी डी हमें पता है माइनस तीन बराबर माइनस एक सौ पचास। यहाँ से हो जाएगा ग्यारह गुना करेंगे माइनस तीन एन माइनस माइनस प्लस तीन बराबर माइनस एक सौ पचास। अब देखो ग्यारह तीन चौदह माइनस तीन एन बराबर माइनस एक सौ पचास। यहाँ से माइनस थ्री एन बराबर माइनस एक सौ पचास, ये प्लस रह जाएगा तो माइनस, यहाँ से माइनस थ्री एन बराबर दोनों को जोड़ेंगे पचास साठ एक सौ माइनस एक सौ चौंसठ हो जाएगा, माइनस माइनस कट गया। अब एन बराबर करेंगे तो एक सौ चौंसठ और ये भाग करेगा ना, चलो कटा दो, तीन पच्चे पंद्रह और तीन पच्चे पंद्रह एक चौदह, नहीं कटेगा भाई, नहीं कटेगा तो क्या करेंगे, इसको हम पूर्णांक में लिख देंगे। तीन पच्चे पंद्रह चार चौबीस, दो बचेगा दो बटा तीन, यानी चौवन पूर्णांक दो बटा तीन बार में कट जाएगा। यानी हमारा एन का जो मान आ गया चौवन पूर्णांक दो बटा तीन आ गया। यानी चौवन पूर्णांक दो बटा तीनवा पद हमारा माइनस एक सौ पचास होगा, नहीं, ये पूर्णांक पूर्णांक में नहीं होता है, जब भी होगा तो हमारा एक प्रकृत संख्या में ही होगा, ठीक है ना। तो मैं इसको बोल सकता हूँ यहाँ यहाँ एन एक पूर्णांक में आया है, एन एक पूर्णांक संख्या, एन एक पूर्णांक संख्या नहीं है, एन एक पूर्णांक संख्या नहीं है, क्योंकि एक पूर्णांक संख्या नहीं है, क्योंकि भाई फ्रैक्शन में आ गया ना, पूर्णांक संख्या है यार, पूर्णांक संख्या है, अतः नहीं नहीं, अतः लिख देंगे कि जो हमारा एपी है, एपी क्या है, ग्यारह आठ पाँच डॉट डॉट का पद में नहीं है, नहीं है, ये बात बस लिख देंगे, ठीक है। क्योंकि हमारा एन एक प्रकृत संख्या में नहीं आया, इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि हमारा नहीं होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या अगला देखिए सात नंबर, क्या बोला है सात नंबर, उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद तिहत्तर है, ठीक है। उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात करना है जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद तिहत्तर है। ये भी प्रश्न बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। सात नंबर सबसे पहले क्या करेंगे, हमें गिवन है ग्यारहवा पद, ये ग्यारह जो है अड़तीस। अब ए ग्यारह अड़तीस है तो इसको मैं क्या ले सकता हूँ, ए प्लस दस डी बराबर अड़तीस। ठीक है, इसको मैं ए बराबर जब डी करूँगा तो ये हो जाएगा अड़तीस, ए प्लस इधर जाएगा तो माइनस, और इसको मान लो समीकरण एक। ठीक है, अब दूसरा क्या है, दूसरा है कि सोलहवां पद तिहत्तर है, ए सोलह तिहत्तर है, सोलहवां का मतलब हुआ ए प्लस पंद्रह डी बराबर तिहत्तर। ठीक है, तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से आ, ए जो है ना, ए का मान मैं पहले से ही रखा हूँ, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर रख देता हूँ ए का मान। ठीक है, लिखूँगा अड़तीस माइनस दस डी अब प्लस एक जगह मैंने रख दिया पंद्रह डी बराबर तिहत्तर। यहाँ से अड़तीस घट जाएगा तो पाँच डी आ जाएगा बराबर तिहत्तर। तो यहाँ से हो जाएगा पाँच डी बराबर ये तिहत्तर और ये प्लस कर जाएगा तो माइनस, तो ये हो जाएगा पाँच डी बराबर तिहत्तर में से अड़तीस जाएगा। ठीक है, तिहत्तर में से अड़तीस जाएगा तो कितना आएगा, जब घटाओगे तो आठ है, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, पाँच और ये छः हो गया तो यहाँ से पैंतीस हो जाएगा। डी का मान हो जाएगा पैंतीस बटा पाँच, क्योंकि गुना कर भाग कर देगा तो सात, तो डी बराबर सात आ गया। अब डी का मान को समीकरण एक में रख देंगे तो ए का मान आ जाएगा। लिखेंगे समीकरण एक में डी का मान, डी का मान देने पर, ठीक है, क्या है समीकरण एक, ए बराबर अड़तीस माइनस दस डी, तो ए बराबर अड़तीस माइनस दस और डी का मान है सात, तो ए बराबर अड़तीस दस सात सत्तर, ए का जो मान हो जाएगा अड़तीस में सत्तर घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तीस और दो बत्तीस, बड़ा का साइन माइनस है तो माइनस हो जाएगा। ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है इकतीसवां पद। क्या निकालना है, इकतीसवां पद। तो लिखेंगे ए इकतीस बराबर क्या हो जाएगा, ए प्लस तीस डी हो जाएगा। तो ए इकतीस बराबर ए का मान है माइनस बत्तीस और प्लस तीस और डी का मान ऊपर देखो सात, तो ए इकतीस बराबर माइनस बत्तीस, इसको गुना कर देंगे तो दो सौ दस हो जाएगा। ए इकतीस में से दो सौ दस में से बत्तीस घटाएंगे कितना आएगा, ये हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा दस, दस में से इतना जाएगा सात और यहाँ से एक, माइनस एक सौ अठहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा माइनस एक सौ अठहत्तर होगा प्लस होगा, क्योंकि बड़ा साइन प्लस है ना, तो प्लस होगा मेरे भाई, एक सौ अठहत्तर प्लस होगा आंसर, यानी ए इकतीसवां पद एक सौ अठहत्तर हो जाएगा। समझ में आया? चलिए प्रश्न संख्या आठ देखते हैं। अब चलिए प्रश्न संख्या आठ देखेंगे। एक एपी में पचास पद है जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छः है, इसका उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए, ठीक है। क्या है, तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छः है। सबसे पहले इसमें पचास पद है, ये भी दिया है, एन का मान हमें दिया हुआ है। प्रश्न संख्या आठ, सबसे पहले क्या करेंगे, हमें ए तीसरा पद दिया है, क्या दिया है, बारह, ठीक है। और इसमें और क्या है, एक कंसेप्ट यहाँ है कि एक एपी में पचास पद है, यानी टोटल इस एपी में पचास पद है, और यहाँ बोला है कि तीसरा पद बारह, तो मैंने लिख दिया तीसरा पद बारह, साथ में लिखा है कि अंतिम पद एक सौ छः, मतलब पचासवा, इसमें टोटल तो पचास है, यानी अंतिम पद पचास ही तो है, तो ए पचास हमें एक सौ छः दिया है। एक कंसेप्ट छिपा हुआ है, ठीक है। ए पचास हमें एक सौ छः दिया है, ठीक है। तो उनतीसवां पद हमें ज्ञात करना है, तो उनतीसवां पद के लिए हमें ए और डी का मान चाहिए, तो इससे हम क्या करेंगे, ए और डी का मान निकालेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, ए थ्री बराबर बारह दिया है, तो ए थ्री का फॉर्मूला होगा ए प्लस टू डी बराबर बारह। यहाँ से ए बराबर करेंगे तो बारह और ए प्लस इधर जाएगा तो माइनस, इसको मान लो समीकरण एक, ठीक है। अब चलिए आपका अंतिम पद यानी ए पचास पद जो दिया है वो एक सौ छः दिया है, तो ए पचास क्या होगा, ए प्लस उनचास डी हो जाएगा, ए प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छः। अब यहाँ ए आया है तो ए का मान बारह माइनस डी है ना, तो ए के जगह पर रख देंगे बारह माइनस टू डी प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छः। अब ये देखो ये बारह जो है ना इस साइड आ जाएगा, तो उनचास डी में से दो डी घटाएंगे तो सैंतालीस डी आएगा बराबर एक सौ छः। अब बारह प्लस इधर आएगा तो माइनस, यहाँ से हो जाएगा सैंतालीस डी बराबर एक सौ छः में से बारह जाएगा तो चौरानवे आ जाएगा। यहाँ से डी बराबर करेंगे चौरानवे बटा सैंतालीस हो जाएगा, सैंतालीस को दो से कटाएंगे चौरानवे, यानी डी का जो मान आ गया दो आ गया। अभी हमें ए का मान की ज़रूरत है, तो इस डी का मान को समीकरण एक में रख देंगे, ए का मान आ जाएगा। लिखेंगे समीकरण फर्स्ट में डी का मान देने पर, ठीक है, क्या है फर्स्ट, फर्स्ट है ए बराबर बारह माइनस टू डी, तो ए बराबर ए बारह माइनस टू डी का मान दो, ए बराबर हो जाएगा बारह माइनस चार यानी बारह माइनस चार यानी आठ, ए का मान आ गया आठ। अब हमसे बोला गया है कि उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए। अब जो भी पद पूछा जाएगा आराम से निकाल लेंगे। ए उनतीस बराबर फॉर्मूला होगा ए प्लस अट्ठाईस डी, तो ए उनतीस बराबर ए का मान है आठ प्लस अट्ठाईस और डी का मान है दो, तो ए उनतीस बराबर आठ अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन और दो, ए उनतीस बराबर छप्पन और आठ है ना, दो नहीं है आठ है, छप्पन और आठ जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौंसठ, ये हमारा आंसर। ठीक है, लास्ट में लिख लेंगे अतः एपी का उनतीसवां पद क्या होगा, चौंसठ। ठीक है, तो प्रश्न संख्या आठ हमारा कंप्लीट। नौ नंबर देखो क्या है, नौ नंबर प्रश्न है, यदि किसी एपी के तीसरे और नौवें पद क्रमशः चार और माइनस आठ है तो इसका कौन सा पद शून्य होगा। एपी के तीसरे और नौवें, तीसरा पद चार है और नौवें पद माइनस आठ है, तो कौन सा पद शून्य होगा। पहले जो दिया है उसका हम काम करेंगे। प्रश्न संख्या नौ, तीसरा पद दिया है ए तीन, क्या दिया है चार, ए तीसरा पद चार, नौवां पद माइनस आठ, ए नाइन दिया है माइनस आठ। ठीक है, अब चलिए हमें बोला है कि कौन सा पद शून्य होगा, तो हमें पता नहीं है कौन सा पद शून्य होगा, तो हम मान कर चलते हैं कि जो इसका अंतिम पद है एन का जो मान होगा वो जीरो होगा, यानी शून्य होगा अंतिम पद। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पहले ए डी का मान निकालेंगे, उसके बाद हम जो पूछा जाएगा उसका हम मान निकाल लेंगे। तो सबसे पहले ए थ्री दिया है फोर, ए थ्री का मतलब ए प्लस टू डी, इसका फॉर्मूला होता है बराबर फोर। यहाँ से ए बराबर करेंगे तो फोर और ए प्लस आ जाएगा तो माइनस, इसको मान लो समीकरण एक। अब ए नाइन दिया है कितना, माइनस आठ, ए नाइन का मतलब ए प्लस आठ डी बराबर माइनस आठ। तो यहाँ से ए का मान दिया है ना फोर माइनस टू डी, यहाँ पर रख देंगे फोर माइनस टू डी एक जगह, और प्लस आठ डी बराबर माइनस आठ। यहाँ से आठ में से दो जाएगा छः डी बराबर है माइनस आठ और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, यहाँ से हो जाएगा छः डी बराबर माइनस बारह, जोड़ेंगे तो डी बराबर हो जाएगा माइनस बारह बाटा छः, कटा देंगे दो बार में तो डी का मान आ जाएगा माइनस दो, डी का मान माइनस दो। अब ए का मान निकालना है तो समीकरण एक में रख देंगे, समीकरण एक में डी का मान, डी का मान देने पर क्या है समीकरण एक, ए बराबर four minus two D, A बराबर हो जाएगा फोर माइनस टू और डी का मान है माइनस दो, तो ए बराबर फोर माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से ए का मान हमारा आठ आ गया, ए का मान हमारा आठ आ गया, डी का मान माइनस दो आ गया। अब यहाँ से हमसे जो पद पूछा जाएगा हम लोग बता सकते हैं। कौन सा पद शून्य होगा, तो हमने माना है कि अंतिम पद जो इसका होगा जीरो यानी शून्य होगा। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एन का फॉर्मूला लगाएंगे। एन का फॉर्मूला होगा A plus N minus one into D बराबर जीरो। ए का मान आठ प्लस एन का मान नहीं पता है, यही तो पता करना है, बराबर जीरो। हाँ, डी का मान पता है ना, दो रखेंगे, माइनस दो है। तो यहाँ देखो आठ माइनस दो से और एन से करेंगे माइनस दो एन, माइनस दो को माइनस एक से करेंगे प्लस दो बराबर जीरो। यहाँ से हो जाएगा माइनस दो एन बराबर, ये प्लस इधर आएगा तो माइनस, ये भी प्लस इधर जाएगा तो माइनस, यहाँ से माइनस टू एन बराबर माइनस दस हो गया, माइनस माइनस कट गया, एन बराबर क्या हो जाएगा दस बाटा दो, कटा देंगे पाँच, यानी हमारा एन का जो मान आ गया वो आ गया कितना पाँच, एन का मान पाँच आ गया, यानी पांचवा पद जो होगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, यही तो पूछा गया था, लास्ट में लिख देंगे अतः इसका पांचवा पांचवा पद शून्य हो जाएगा। हो गया कंप्लीट। ठीक है, अब चलो, अब हमारा है नौ नंबर कंप्लीट। दस नंबर देखो, ये बोला है किसी एपी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, इसका सार्वंतर ज्ञात कीजिए। ये पहले समझो क्या बोला है, किसी एपी का सत्रहवां पद जो है ना दसवें पद से सात अधिक है। पहले इसको लिखना सीखो, उसके बाद तो बना ही लोगे, क्योंकि है बहुत ही आसान। दस नंबर क्या लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे आ, माना आ, पहले तो ए और डी हम मान लेंगे, ठीक है ना। तो क्या करेंगे, सबसे पहले माना, इसमें कुछ दिया नहीं है, हम मान लेते हैं कि माना प्रथम पद ए तथा सार्वंतर, सार्वंतर मतलब कॉमन डिफरेंस, सार्वंतर डी है। तो बोला है ए सत्रहवा, ए सत्रहवा जो पद है ये दसवें पद से सात अधिक है। कितना अधिक है? सात, यही बोला है ना। देखो सत्रहवा पद जो है ना दसवें पद से सात अधिक है, तो ए सत्रह बराबर ए दस प्लस सात। ए सत्रह का मतलब क्या है भाई? ए प्लस सोलह डी है ना, बराबर ए दस का मतलब ए प्लस नौ डी और प्लस सात। यहाँ से ए प्लस है प्लस, इधर आएगा तो माइनस है, ए प्लस सोलह डी है और ए प्लस जाएगा तो माइनस बराबर सात। ए तो कट गया, अब यहाँ से क्या आएगा, घटा देंगे सात डी बराबर सात। ठीक है, तो डी बराबर क्या हो जाएगा, सात बटा सात, यानी कट करके एक, यानी डी का जो मान हो जाएगा एक। यही तो पूछा था कि ए पी का सार्वंतर क्या होगा, डी मतलब सार्वंतर, यानी सार्वंतर एक होगा भाई। ठीक है, ये था हमारा प्रश्न, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए।